विद्यार्थियों आज के इस वीडियो में हम भारतिय संसत के वितिय और उच्च सधन राज्य सभा काउंसिल ओफ इस्टेट्स पर चर्चा करेंगे राज्य सभा भारतिय संसत का दितिय या उच्च सदन है समिधान के अनुच्चेद असी के अनुसार राज्य सभा के सदस्यों की अधिक्तम संख्या 250 हो सकती है परंतु वर्दमान में यह संख्या 245 है इन में से बारा सदसे रास्टपती के द्वारा नामजद किये जाते हैं यह ऐसे व्यक्ति होते हैं जिने कला साहित्य विज्ञान समा सेवा या सहकारिता के शेतर में विशेष्ट ग्यान और अनुभव प्राप्त हो शेष्ट सदसे जनता द्वारा अप्रतक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं यह सदसे संग की इकाईयों का प्रतिनी धित्व करते हैं और इनका चुनाओ एकल संग कमणियमत तथा आनुपातिक प्रतिनी धित्व पदति के अनुसार संग के विबिन शेत्रों के विधान स सभाएं नहीं होती वहाँ पर राज्य सभा के सदस्यों के चुनाव के लिए विशेष्ट निर्वाचर मंडल गठित किये जाते हैं हमारे समिधान में एकाईयों को राज्य सभा में प्रतिनी धित्व जनसंख्या के आधार पर दिया गया है और अमरिका के समान भारत में सं विवस्ता करता है कि एक राज्य के जनसंख्या के प्रतम 50 लाख व्यक्तियों तक हर 10 लाख व्यक्तियों के लिए एक और उसके बाद 20 लाख पर के इसाब से 20 लाख पर एक के हिसाफ से प्रतिनी प्राप्त होगा प्रचना की डिस्टी से हम देखें तो इसकी योग्यता हमने देखा कि किस तरह से इसका संगठन होता है और पाँच जो संगी शेत्रों जैसे कि अंडमान निकोबार आइलेंड है दमन दीव, लक्ष दीव, चंडीगर, दादर नागर हवेली को राज्य सबह में जो है प्रतिनिदित्य प्राप्त नहीं है और इसकी सदस्य की योग्यता के संदर में हम देखें तो सबसे पहले राज्य सबह का सदस्य जो व्यक्ति बनना चाहे या उसके लिए योग्यता है तो वो है पहला भारत का नागरी को, दूसरा उसकी आयूतीश वर्से कम की नहीं हो तीसरा वह किसी के लाप के पद पर नहीं हो, विक्रत मस्तिक्ष का नहीं हो यानि पागल कोड़ी दिवालिया नहीं हो और ऐसी अन्य योग्यता रखता हो जो संसत के किसी कानुन की द्वारा निशिद की जाए अनुच्छी 102 के अनुसार, संग अत्वा राज्यों के मंत्री पद, लाब की पद नहीं समझे गए हैं तथा यदि ये कभी प्रशन उठता है कि संसत की किसी सदन का कोई सदस्य उपर्युक्त योग्यता है रखता है या ये सभी योग्यता है रखता है या नहीं तो ये प्रशन निर्णे के लिए रास्टपती के साब पास को सोपा जाएगा तथा रास्टपती चुनावे राय के अधार पर ही निर्णे देना अंतिम होगा राज्यसभा का जो पदादेकारी होता है और राज्यसभा अपने में से ही किसी एक सदस्य को उपसभापती भी निर्वाचित करती है राज्यसभा की जो गणपूर्ती है वो है वन टैन है वो यानि कि कुल सदस्यों का दहाई का आकड़ दस्वा हिस्सा है और राज्यसभा जो है वो एक इस्थाई सदन है और इसके सदस्यों का कारेकाल छे वर्ष का होता है इसे इस्थाई सदन इसलिए माना गया है कि इसे राष्टपती भंग नहीं कर सकता और पूरी राज्यसभा का चुनाव एक साथ नहीं होता है राचे सभा के सदस्यों का कार्यकाल छे वर्ष है पर उसमें से एक तिहाई सदस्ये प्रती दो वर्ष बाद सेवा निवरत हो जाते हैं और नवीन एक तिहाई सदस्ये पद ग्रहन कर लेते हैं तो इस तरह से ये एक स्थाई सदन है इसका विगटन नहीं होता है राज्यसभा के संगठन और कारेकाल और इसके पदादिकारियों के बारे में चर्चा के बाद हम देखते हैं कि राज्यसभा के क्या कारिय और शक्तिया है सबसे पहली है विधाई शक्ति लोकसभा के बाद राज्यसभा भी विधे निर्माण के शेत्र में कारे करती है समीधान के द्वारा एवित्य विध्यक के सम्मन में लोकसभा और राज्यसभा को समान शक्तियं दी गई है एवित्य विद्यक लोक सभा या रज्य सभा दोनों में से किसी भी सदन में पहले प्रिस्तावित किया जा सकता है और दोनों सदनों के पारित होने के बाद ही रास्पति के पास दक्षर के लिए भेजा जाता है बैवार में इस्तिय हैं कि सामनत सभी महत्वपूर्ण विधयक लोग सभा में ही प्रिस्तावित किये जाते हैं राज्य सभा में नहीं यदि दोनों सदनों में से किसी विधयक पर मदबेध उत्पन हो जाए तो रास्पति के दुआरा दोनों सदनों के सेयुक तो बैठक बुलाई जाती है तो इस प्रकार उपचारिक डिस्टी से ऐवित्य विदेख के समन में दोनों सद्वनों की शक्तिय समान इस तर पर है लेकिन चुकि स्यूक्त अधिवेशन बुलाने की शक्ति रास्टपती को है और रास्टपती द्वारा यह कार्य मंत्री परिश्ट के परामर्श के अधार पर किया जाता है मंत्री परिश्ट लोकसभा के प्रति उत्तरदाई होती है अत्या बहुत अधिक संभावना यह रहती है कि सहीं तदीवेशन बुलाने के समदर में मंत्री परिशत लोकसभा के डस्टी कोण को ही ध्यान रखेगी तो इस तरह से राज्य सभा की सिधी थोड़ी निन्बाल हो जाती है क्योंकि मंत्री परिशत के बहुमत के अधार पर लोकसभा की इस्तिहां पर मजबूत है और दूसरी बात यह है कि सेउक्त बैठक में विधेक के भागय करने निन्बाल मत के अधार पर किया जाता है और लोकसभा की सिदस्य संख्या राज्य सभा से दूनी से अधिक होने के कारण संभावना यह है कि विधेक की स्विकर्ति जो है यह ऐस्विकर्ति लोकसभा के इच्छानुसार ही होगी दूसरा जो कारिय या शक्ति राज्य सबा की है वो है समिधान में शंशोधन की शक्ति तो समिधान में शंशोधन का विधेक संसत के किसी भी सदर में प्रिस्थावित किया जा सकता है और संशोधन प्रिस्थाव तभी समिधा जाएगा जबकि उसे संसत के दोनों सदर्णों द्वारा अलग अलग अपने कुल बहुमत तथा उपस्ति एम उमद्दान में भाग लेने वाले सदसों के दो तीहाई बहुमत से पारित कर दिया जाए संशुदन प्रिस्ताओं पर संसत के दोनों सदनों की ऐसा मिती होने पर संसत के दोनों सदनों की सहयुक्त बैठक की कोई विवस्ता नहीं है ऐसे सिती में संशुदन प्रिस्ताओं गिर जाएगा नेक्स्ट है वित्तिय शक्ति राज्य सभा को कुछ वित्य शक्तियां भी प्राप्त हैं यंद्मी समिधान के द्वारा इस सम्मन्द में राज्य सभा के लोग सभा की तुल्ला में निर्बल इस्ति प्रदान की गई है समीधान के नुसार वित विदेख पहले लोकसभा में ही प्रिस्तावित किये जाएंगे लोकसभातवरा स्रीकरतोंने पर वित विदेख राज्यसभा में भेजे जाएंगे जिसके द्वारा अधिक से अधिक 14 दिन तक इस विदेख पर विचार किया जा सकेगा राज्य सबा विद्विदेक के संबन में अपने सुझाओ लोग सबा को दे सकती हैं लेकिन यह लोग सबा की इच्छा पर है कि वह उन पस्तावा को माने या ना माने इस टिस्टी से राज्य सबा के इस्थी बिटेन के हाउस ओफ लोड्स से भी निर्बल है क्योंकि हाउस ओफ लोड्स के द्वारा विद्विधेक एक माहा तक विचार किया जा सकता है समयधाने की तिहास में राज्य सबा के द्वारा पहली बार 1977-78 के वार्शिक बजट में 6 शंशोदनों की शिफारिश की गई लेकिन लोगसबा ने राज्य सबागदारा पहस्ताविश शिंशोदन रद कर दिये नेक्स शक्ति है कारे पलिका से सम्मंदित संसिदात्मक शाशन विवस्ता में मंत्री परिशट लोग प्रियस दन के प्रती ही उत्तरदाई होता है अत्य भारत में मंत्री परिशद केवल लोग सभा के प्रती ही सामूर उनक रूप से उत्तरदाई तो है या उत्तरदाई है नेकी राज्य सभा के प्रती राज्य सभा के सदस्यों सदस्य मंत्रियों से प्रशन वैपूरक प्रशन पूर सकते हैं और उसके आलोचना भी कर सकते हैं परन्तु उन्हें ऐ विश्वास प्रस्ताओं के द्वारा मंत्री मंडल को खटाने का अधिकार नहीं है यह अधिकार केवल लोकसभा को ही प्राप्त है इसके अतरिक तो और भी कही शक्तियां है राज्यसभा जैसे कि राज्यसभा के सदस्से रास्पती के निर्वाचन में भाग लेते हैं उपरास्पती के निर्वाचन में भाग लेते हैं उप रास्पति को पस से हटाने का प्रस्ताओ पहली बार राज्यसभा में ही पारित होकर लोकसभा को भीजा जाता है और एक माँ से अधिक अवदी तक ये अपात काल लागू करना हो तो इस प्रकार के प्रस्ताओ का अनुमधन लोकसभा और राज्यसभा दोनों के द्वारा पारित होना आवेशक है लोकसभा के विगटन की सिती में केवल राज्यसभा के अनुमधन से ही आवेशक है और आपत कल में मौलक अदिकारों के निरंबन के लिए दे गए आदेश को भी यथा शिक्र सिंसत के दोनों सदनों के सामने रखा जाना चाहिए इसके तरिक्त अन्ने शक्तियां भी राज्य सभा को कुछ प्राप्त है जो महत्वपूर है अनुच्छे 249 के अनुसार राज्य सभा उपस्तित और बद्दान में भाग लेने वाले दो सियाई सदस्यों के भहुमत से राज्य सची के किसी भी विशेव को रास्टिय महत्वप का गोशित कर सकती है राज्य सभा द्वारा ऐसे प्रिस्ताव पर पास कर दिये जाने पर संसत उस विशह पर कानून बना सकती है ऐसा प्रिस्ताव प्रारंब में एक वर्ष के लिए लागू होता है लेकिन यदि राजे सबा चाहे तो हर बार इसे एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है दूसरी है कि अनुचे 312 के अनुचार राजे सबा अपने दोतिया ही बहुमत से प्रस्ताव पास कर अखिल भारतिय सेवाओं के स्थापना करने का अधिकार जो है केंदरी सरकार को दे सकती है राजे सरकार जब तक इस प्रकार का प्रस्ताव पारित ने कर दे तब तक संसद या भारत सरकार किनी नवीन अखिल भारतिय सेवाओं की विवस्ता नहीं कर सकती है तो इस प्रकार हम देखते हैं कि राज्य सभा नेकेबल दुत्य सदन वरन दुत्य महेद का भी सदन है और शक्तियों के डिस्टे से उसके सिती जो है लोड सबत अथा एमरीकी सीनेट से बीच से कहीं अधिक बीच में ही कहीं है तो वास्त में समिधान निर्माताओं के दुआरा राज्य सभा को प्रथं सदन के सहयक और सहयोगी सदन की भूमी का ही प्रदान की गई है प्रतित्वंधीत्या की नहीं लोगग सभा की तुल्ना में निर्बल होतु है भी उसके सिधी और उसके शक्तिया जो है फिर भी महत्पूर है अर तो इस प्रकार हम देखते हैं कि यद भी राज्य सभा की जो आलोचना की जाती है कि यह समांता के सिध्दांक के आधार पर गठन किया जाना चाहिए लेकिन भारत में राज्य सभा के गठन में अमरीकी सीनेट और आस्टेले के तुटी सदन के समान संगात्मक्ता के सितांद का पालन नहीं किया गया कैसे नहीं किया गया कि अमेरिका में तो सभी राज्यों को समान प्रतिनिदित प्राप्ते लेकिन भारत में जिनसंक्या के आधार पर है और राज्यसभा का गठन दलगत आधार पर होता है और राज्यसभा के सदस्वा द्वारा दलगत आधार पर ही कारे किया जाता है तो यह जो इस्तिति जो है सहीं नहीं है इसके आलोचना की जाती है और अपर्टक्ष निर्वाचन के अधार पर जो यह सदसे पदilt करते हैं तो इसमें धन शक्ति का प्रस्ट साधनों के अधार पर चुनाओ चीत लिया जाता है चाहे वो मन्योनिन के अधार पर हो चाहे वो आनुपातिक प्रतिनीदित के अधार पर हो और राज्य सभा को एक राज़त एक शरण ग्रह के रूप में भी प्रयोग किया जाता है और इसमें ऐसे लोगों को इस्थान दिया जाता है जो प्रतक्स चुनाओं से भागते हैं जिनें प्रतक्स चुनाओं में जनता ऐस्विकार कर देती है तो इस तरह से उसके उप्योगीता के संधर में जो है आलोच को आलोचनाई की जाती है और बहुत से आलोच की अभी कहते कि उसे विदाई शेतर में भी कोई शक्तिया नहीं है क्यांकि वेubh 125 को में यь 6 महिनी और वित्याव्तिविच में jako 14 दिन की देरी लगा सकती है इसके तरिक जो लाज्यसभा को वित्य और अवित्यी विधिय विधियों को के सम्मंद में देर लगाने के जो शक्ति प्राप्ते में हानिकारक सिद्ध हुई है और विशीज परतितियों में बहुत ही हानिकारक सिद्ध हो सकती है तो आलोचकों के अनुसार लोकसभा की कारेवादी, कारेविधी और गठनी इस प्रकार का है कि इसके दोरा कानुन निर्माण में नेतो अनावेशक जल्दबाजी को अपनाया जाता है और नई निरुंकुष्टा को तो इस प्रकार लोकसभा पर थोड़ा सा अधिक अंकुष रखने के लिए राज्यसभा का कोई उचित्य नहीं है लेकिन इन आलोचनों से जो है लोकसभा था राज्यसभा के पारस पर एक विरोध की घटनाओं के बावजूद राज्यसभा का अस्तित्य पर्याप्त उप्योगी और लापकायग है क्योंकि यह अनेक ऐसे कारिय करती है कि उन सभी कारियों को करती है जो परंप्रागत रूप में दित्य सदन के द्वारा किये जाते हैं और भाराज जिसे विशाल और संगहात्मक व्यस्ता वाले देश के लिए संगहात्मक व्यस्ता पिका खा दी सदनात्मक होना नितांत सुभाविक और आवेशक है तो यद भी उसके कुछ आलोच ना है या कमिया हो सकती है लेकिन हमारे संगह प्रड़ाली को सुरक्षित रखने के लिए और उस पर अंकुष रखने के लिए लोगसबा पर अंकुष रखने के लिए दो सदनों को होना नितांत आवेशक है धन्यमाद